सभी को नमस्कार। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि सभी बच्चों को अगली क्लास में कैसे Promote करना है। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इस तरह की टेक्निकल जानकारी आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद हमें ये स्क्रीन दिखाई देगी। सबसे ऊपर जो हमें दिखाई दे रहा स्टूडेंट मैनेजमेंट, यहाँ पर क्लिक करेंगे और बच्चों की admission से रिलेटेड ऑप्शंस हमें दिखाई देंगे। तो सबसे पहले हमें तो सबसे पहले हमें सेक्शन क्रिएट करने पड़ेंगे। तो ऐड सेक्शन पर क्लिक करेंगे। ऐड सेक्शन पर क्लिक करने के बाद ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हमारे सामने ओपन हो जाएंगी। जैसे इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दी गई है, ये सारी इंस्ट्रक्शन हम देख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लास सिलेक्ट करेंगे, सेक्शन सिलेक्ट करेंगे, मीडियम क्या है, हिंदी मीडियम है। उसके बाद सेव रिकॉर्ड। फर्स्ट क्लास का सेक्शन क्रिएट हो गया है। उसके बाद अगर हमारे पास एक से ज़्यादा सेक्शंस हैं तो दोबारा से सिलेक्ट करेंगे। उसी तरह ए सेक्शन हमने क्रिएट कर लिया था, बी सेक्शन मीडियम क्या होगा उसका वो सिलेक्ट कर लेंगे और उसी तरह सेव रिकॉर्ड। इसी तरह हम जितनी भी हमारे क्लास में, जितनी भी हमारे स्कूल में क्लासेस हैं उनके सेक्शन क्रिएट कर लेंगे। जैसे प्राइमरी स्कूल है तो यहाँ पर केवल क्लास फिफ्थ तक के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अगर मिडिल स्कूल होगा तो क्लास सिक्स टू एट दिखाई देंगे, तो क्लास सिक्स टू एट के ऑप्शन दिखाई देंगे। यदि हमारा सीनियर सेकेंडरी है तो क्लास सिक्स टू ट्वेल्व दिखाई देंगे। तो इसी तरह हम एक एक करके सेक्शन क्रिएट कर लेंगे। ये हमें नीचे दिखाई देंगे क्लास फिफ्थ, क्लास फिफ्थ तक के सभी सेक्शन हमें हमारे क्रिएट हो गए हैं। बाई चांस अगर गलत सेक्शन क्रिएट हो गए हैं तो डिलीट ऑप्शन से हम सेक्शन को डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये एक बार चेक करने के बाद उसके बाद हम बच्चों को ट्रांजिट कैसे करना है ये देखते हैं। यहाँ पर दिखाई देगा students transition, कौन सी क्लास को ट्रांजिट करना है वो सिलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए हमें फर्स्ट क्लास को ट्रांजिट करना है, क्लास फर्स्ट सिलेक्ट की। यहाँ पर अगर आपकी, आपके स्कूल में एक से ज़्यादा सेक्शन हैं तो वो यहाँ पर दिखाई देंगे, सेक्शन ए, सेक्शन बी, और जिस भी सेक्शन को या जिस भी क्लास सेक्शन को हमने ट्रांजिट करना है वो सिलेक्ट करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये बच्चों की लिस्ट आ जाएगी हमारे पास, जो भी हमारे फर्स्ट क्लास में है।
Transit to class second, second में ट्रांजिट करने हैं। क्या डेट डालनी है वो डेट डाल देंगे, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल से हमारा सेशन शुरू था तो अगली क्लास में ट्रांजिट फर्स्ट अप्रैल ही दिखाएंगे और फिर प्रोसीड कर देंगे। दोबारा से एक बार चेक कर सकते हैं आप यहाँ से कि ठीक से सभी बच्चे ट्रांजिट हो गए हैं या नहीं। ये यहाँ पर आ भी गया है admission date Saturday April first twenty twenty three. Transit date जो आज की है वो दिखाएगा और एडमिशन डेट जब एडमिशन किया होगा, किस क्लास में ट्रांजिट किया है तो उसके बाद कंफर्म कर देंगे हम ट्रांजिट। देखिए मैसेज भी आ गया, स्टूडेंट ट्रांजिट सक्सेसफुली। इसी तरह हम अपनी सभी क्लास के बच्चों को नेक्स्ट क्लास में ट्रांजिट कर देंगे। यहाँ से सिलेक्ट किया, किस क्लास में ट्रांजिट टू थर्ड, किस डेट को, फर्स्ट अप्रैल को, प्रोसीड। उसी तरह एक बार देख लेंगे सारी जानकारी ठीक है, सभी बच्चे ट्रांजिट हुए हैं या नहीं, और फिर ट्रांजिट कर देंगे। सेम प्रोसेस रहेगा सभी बच्चों को नेक्स्ट क्लास में ट्रांजिट करने के लिए। जो फिफ्थ के बच्चे हैं उनको हमें रिलीव करना है, जो कि पिछली वीडियो में बता दिया है। फिफ्थ क्लास के बच्चों को और एट्थ क्लास के बच्चों को रिलीव करके उनकी slc इशू करनी होगी। बाकी सभी क्लास के बच्चों को ट्रांजिट करना है। बच्चों को अगली क्लास में ट्रांजिट करने के बाद उनके सेक्शन अलोकेट करने पड़ेंगे, उसके बाद फिर सब्जेक्ट अलोकेट करना पड़ेगा और लास्ट में रोल नंबर अलोकेट करना पड़ेगा। तो ये तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं पहले की तरह। सबसे पहले हम सेक्शन अलोकेशन करते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट अलोकेशन और लास्ट में रोल नंबर अलोकेशन।